अरडिया पुलिस ने मानब तशकरी पर बरी कारवाई करते हुए साथ साल की बच्ची को चार घंटे के अंदर शकूसल बरामत कर लिया है वह पुलिस ने मा समेच चार मानब तशकरों को गरफतार कर नयाइक हिरासत में भेज दिया है यह पूरा मामला रानी गंश्ठाना छेतर के चट नयाइक ही बताई जा रही है दरअसल पुलिस को उस बच्ची की मा कुनिया खातून ने ही अपनी बेटी के गायव होने की रिपोर्ट लिखाई जब पुलिस ने 96 शुरू की तो पता चला कि बच्ची की मा कुनिया खातून ने ही अपनी बेटी को 50 हजार रुपे में बेचा था अररिया पुलिस अदिक्षक अमीत रंजन ने प्रेस कॉन्फरेंस कर बताया कि सुपॉल की प्रताप गंज से बच्ची को मेह 4 घंटे में पुलिस ने सकुशल बरामत कर लिया है निदी सिंग के साथ अररिया से रंजी ठाकुर की रिपोर्ट वेदेन शीलता को देखते हुए एक एसाइटी का गठन किया गया जिसका नेत्रत एच्ड़ी प्रताप गंज थाना अंतरकत पढ़ता है वहां से बरामत कर लिया गया फिर उसकी बात अनुसंदान में जो बात सामने आएए उसमें चार लोग अक्यूज गिरफतार हुए उनका नाम मुहमद शहरूल जो की मद्यपुरा जिला का रहने वाला है और शा मजहर जो हिंगौली मॉंबई का रहने वाला है और जहाना खातून जो मद्यपुरा की रह अविप्तों से पूश्टाश की गई उसक्रम में पता चला कि जो इसकी मा थी जिसका नाम कुनिया खातून है इसने पचास हजार में अपनी बच्ची को इन तीनों को बेज दिया था और इनका जो गिरो है वो खरीबदारी करके यहां से बैशा बच्चों को तो इस पर हम कान हम लोग में दर्च किया है और अगरतर अनुसंदान कर रहे हैं इस पूरे गिरो में जो भी शामिल है हम लोग उसमें भी इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और महस चार गंटे के अंदर इस बच्ची को शकुशल टीम के द्वारा बरामत कर लिया गया है और इन चादो इसके लिए जिला में एक एंडी हुमन ट्राफिक सेल भी बनाए गया है और लगादार हम लोग ऐसी चीजों पर नजर रखते हैं और जैसे कोई भी सूचना प्राफ्त होती है तो हम इसमें तुरत करवाई करते हुए उसमें उसको संग्यान में भी लेता है और जैसे कि यह जैसे कि हम सूचना प्राफ्त हुई हमने उनों तुरंट टीम के गठन किया और चार गनटे में सबकुछल उसकी लड़गी को बरामत कर लिया गया है और जैसा कि इसमें पतत्थ में आया कि हजास हजार में उसकी मा नहीं बेच दिया तो हमने इस पूरे केस में मा को भी आर